नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Disha agriculture academy पर। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि BSc_AG 1st semester वाले विद्यार्थियों के एग्जाम चल रहे हैं। अभी तक जो भी उनके पेपर हुए हैं, आई होप उनके, उनके पेपर जो है बहुत अच्छे हुए होंगे। और बाय the way किसी कारणवश उनके पेपर नहीं अच्छे हो रहे तो भी आगे की जो भी पेपर है उनको अच्छा करने का आप लोग सोचिएगा, ठीक है ना। बिल्कुल। तो जो नेक्स्ट पेपर यानी कल आपका पेपर होगा वो किसका होगा भाई? वो होगा आपका पशुपालन का। तो पशुपालन की टॉप 60 क्वेश्चन जो कि प्रीवियस परीक्षा में पूछे गए थे, उन प्रश्नों के साथ साथ में जो भी उनसे संबंधित क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों को इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो एक बहुत अच्छी क्लास रहने वाली है, तो इस क्लास को आप लोग बिल्कुल स्किप ना करिएगा, शुरू से लेकर अंत तक यार बने रहिएगा क्लास में, पूरी क्लास को अच्छे से देखना। निश्चित आज की क्लास में आपकी परीक्षा में बहुत सारे प्रश्न आपसे सीधे के सीधे पूछ लिए जाएंगे, तो आप लोग चिंता कतई ना करें, जुड़े हमारे साथ में और अपनी तैयारी को एक नई दिशा दें कि हो चुका आगाज लड़का, कि हो चुका आगाज लड़का, युग बदलने की तैयारी, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष है जारी, जीत उसी की होगी प्यारे बच्चों जिसका संघर्ष है जारी। बस तुम हार मत मानना, तुम हार मत मानना, तुम लगातार जुड़े रहिए, लगातार मेहनत करते रहिए, निश्चित सफलता तुम्हारे कदम चूमेगी। तो इसी आशा और उम्मीद के साथ क्लास को यार करते हैं स्टार्ट। एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस क्लास की लिंक को यानी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, ताकि जितने भी आपके दोस्त, आपके भाई बहन वो भी इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। इंपॉर्टेंट क्लास है, शुरू से लेकर अंत तक पूरे शॉर्ट क्वेश्चंस को आपको पढ़ के जाना है। आशा नहीं, मुझे पूरा विश्वास है कि आज जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो इस वीडियो से आपको कम से कम 5 से 10 सवाल मिलने वाले हैं, तो बहुत अच्छी वीडियो रहने वाली है। सभी लोग जुड़ जाएं फटाफट। और सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट यही रहती है यार कि वीडियो को लाइक कर देंगे अगर क्लास अच्छी लगती, अगर नहीं अच्छी तो लगती आप डिसलाइक कर सकते हो। और जितने भी मेरे भाई बहन यार नए फ्रेंड जुड़ रहे हैं, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो भाई, पास में बेल आइकन है उसको प्रेस कर लेना, मतलब बेल आइकन नहीं घंटी है उसको दबा लेना। उससे होगा का हम जब भी कोई क्लास लेके आएंगे, जब भी कोई वीडियो लेकर आएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचता रहेगा। स्टार्ट करते हैं यार क्लास को, पढ़ते हैं क्वेश्चन को। तो गाइस क्वेश्चन नंबर 1, और आज की क्लास में कम से कम 300 स्टूडेंट क्लास में लाइव आने चाहिए। इंपॉर्टेंट क्लास है, सभी की हेल्प होगी, इसलिए सभी लोगों को जोड़ लो आप लोग। चलो प्रश्न है कि swine fever is caused due to. प्यारे बच्चों स्वाइन फीवर एक बीमारी है जो कि किस में होती है और किसके द्वारा होती है आपको बताना। तो बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ या फिर इनमें से कोई नहीं। जो स्वाइन फीवर यह बीमारी है यह होती है सुअर में प्यारे बच्चों। किसमें होती है? सुअर में होती है। जंगली सुअर को बोलते हैं सस्य सरोपा, और जो सुअर घरेलू सुअर होते हैं जिनको घरेलू पालन किया जाता है उसको बोलते हैं सस्य डोमेस्टिका। सुअर की फैमिली की बात की जाए तो स्वेडी, और स्वाइन फीवर बीमारी होती है सुअर में जो कि वायरस के द्वारा होती है। फिलहाल ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ।
From which of the following language the English word agriculture has been taken. कुल मिलाकर ये पूछा गया जो एग्रीकल्चर वर्ड है किस भाषा का शब्द है। हमेशा मैंने बताया आपको कि जिस भी शब्द के पीछे कल्चर लगा हो, जिस भी शब्द के पीछे कल्चर लगा वो लैटिन भाषा का शब्द माना जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट है। और जिनके भी पीछे लॉजी लगा हो, जिनके पीछे लॉजी या फिर नॉमी लगा हो, तो ये प्यारे बच्चों ग्रीक भाषा के शब्द माने जाते हैं। उम्मीद करते हैं आपको क्लास पसंद आ रही होगी। तो दो का बी बिल्कुल सही जवाब है, बी इस प्रश्न का राइट उत्तर है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीन की तरफ। एंथ्रेक्स इज काज्ड बाय, प्यारे बच्चों एक बीमारी का नाम है एंथ्रेक्स। एंथ्रेक्स जो बीमारी है वो किसके द्वारा होती है? बैक्टीरिया के द्वारा है, वायरस के द्वारा है, प्रोटोजोआ के द्वारा है, या फिर नॉन ऑफ दीज, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे बच्चों एंथ्रेक्स जो एक बीमारी है ये कैसी बीमारी है? तो जूनोटिक डिजीज है, जूनोटिक बीमारी होती है, जूनोटिक बीमारी है। तो पहला प्रश्न यही बन जाता कि एंथ्रेक्स क्या है, एक जूनोटिक बीमारी है और बैसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? बैसिलस एंथ्रेसिस नामक जीवाणु के द्वारा होती है। तो बैक्टीरिया यहाँ पे सही उत्तर होगा, सही उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ में। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चार की तरफ। बहुत ही बढ़िया क्लास है, शानदार क्लास चल रही है। सभी लोग यार उस क्लास को शेयर करके इस क्लास को ऐतिहासिक क्लास की ओर ले चलें प्लीज़। आप सभी से यार गाइज हाथ जोड़कर मेरा विनम्र निवेदन है, अगर मैं आपके लिए कुछ कर रहा हूँ इतनी मेहनत, तो आपका भी फर्ज बनता है क्लास को जितना हो सके उतना शेयर करिए। यही ये समय है जब आप हमें कुछ दे सकते हो, यही समय जब आप कुछ हमारा सपोर्ट कर सकते हो। तो प्लीज़ गाइज ये मौका जो है इसको मिस मत करिएगा। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर करते रहें ताकि मैक्सिमम जितना हो सके, जितने से ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इस क्लास में जुड़ें, तो इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है और आपको भी अच्छा लगता है, आप भी कंपटीशन का स्तर समझ पाते हैं। तो बिल्कुल आप सभी लोग से रिक्वेस्ट है भाई शेयर कर दें फटाफट, जो इतना शेयर कर सकें सभी लोग हमारे प्रिय भाई बहनों। चलो, removal of undesirable cattle from the farm is known as, farm से अनुपयुक्त। प्यारे बच्चों अनुपयुक्त का मतलब ऐसे पशु जो उपयुक्त नहीं है, जो अच्छे नहीं है, जो किसी काम के नहीं है, उनको पशुओं के, पशुओं के झुंड से हटाना या पशुओं से अलग कर देना क्या बोलते हैं? रेयरिंग बोलते हैं, डिबर्मिंग बोलते हैं, कलिंग बोलते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे बच्चों इस टर्म को बोलते हैं कूलिंग। राइट उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी फार्म जो है, जो डेयरी फार्म है, वहां पे जो अनुपयुक्त पशु हैं, जो किसी का, मतलब अनुपयुक्त पशु हैं जिनका कोई काम नहीं है, फालतू के पशु हैं, बेकार के पशु हैं, उनको क्या अलग कर देना ही क्या कहलाता है? कूलिंग कहलाता है। इसलिए ऑप्शन यहाँ पे सी सही है। क्वेश्चन नंबर पांच, The scientific name of goat is, बात की जाए गोट यानी बकरी के वैज्ञानिक नाम की तो कैपरा हिरकस यहाँ पे राइट उत्तर होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। और सारे बच्चे लोग क्लास को शेयर करें, सभी बच्चे बहुत होशियार हैं, सभी लोग आंसर को यहाँ पे सही टिक कर रहे हैं, सभी के उत्तर बिल्कुल सही आ रहे हैं। तो कैपरा हिरकस यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएगा, ठीक है ना, बिल्कुल। जबकि ओबीज एरीज ये किसका वैज्ञानिक नाम होता है? ये भेड़ का वैज्ञानिक नाम होता है। क्या होता है? भेड़। और भेड़ के मांस को क्या बोलते हैं? मटन बोलते हैं। और भेड़ की अगर पूंछ काट दी जाए, भेड़ की अगर पूंछ काट दी जाए तो इस क्रिया को बोलते हैं डॉकिंग। क्या बोलते हैं? डॉकिंग। अगर भेड़ के बॉडी के ऊपर आसपास की ऊन हटाई जा रही है तो उसको बोलते हैं शेयरिंग। इन प्रश्नों को भी आप कवर करके चलना। क्वेश्चन नंबर छह, फुल फॉर्म ऑफ आईवीआरआई, मतलब बोल रहा है प्रश्न कि इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो आईवीआरआई जो है इसका फुल फॉर्म क्या है? Indian veterinary research institute, Indian veterinary research institute. ये देखो ये सही बातें दी गई, दोनों ऑप्शन से यहाँ पे राइट हो जाएंगे, इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट। और ये इज्जत नगर बरेली में है भाई, कहाँ पे है? इज्जत नगर बरेली में। तो इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पे है? तो यह है इज्जत नगर बरेली में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सात, मोहेर इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, प्यारे बच्चों जो मोहेर है वो किससे प्राप्त होती है? अंगोरा से, सुरती से, बीटल से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कुल मिला के अंगोरा एक बकरी की ब्रीड है, अंगोरा एक बकरी की नस्ल है और अंगोरा से ही क्या प्राप्त होता है? मोहेर एक प्रकार की ऊन है जो बहुत अच्छी क्वालिटी की होती है, प्राप्त होती है। ऑप्शन ए राइट है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर आठ की तरफ। प्रश्न है कि milk fever is caused due to deficiency of, जो मिल्क फीवर है अर्थात दुग्ध ज्वर है बीमारी, वो किस तत्व की कमी से होती है? फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम या फिर पोटास। देखो पहली बात कह रहा है दुग्ध ज्वर, जो पशु दूध ज्यादा देंगे, क्या बच्चों जो भी जो भी पशु जो एनिमल्स हैं दूध ज्यादा देंगे उनमें जो है दुग्ध ज्वर होने की बीमारी के होने के चांस ज्यादा होते हैं, ठीक है। हाँ, जो दुग्ध ज्वर है ये कैल्शियम की कमी से होती है और उन पशुओं में होती है जो दूध ज्यादा देते हैं। अच्छा, तो दुग्ध ज्वर बीमारी किसकी कमी से होती है? कैल्शियम तत्व की कमी से होती है। दुग्ध ज्वर बीमारी किसकी कमी से होती है? कैल्शियम तत्व की कमी से होती है। और इस बीमारी की रोकथाम के लिए कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट, कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट नामक इंजेक्शन का यूज करते हैं जब पशु में हो जाती है। तो जब भी पशु काविंग करते हैं, बच्चे को जन्म देते हैं, उस समय इनकी कमी हो जाती है तो प्रॉपर मात्रा में कैल्शियम का डोज पिलाना चाहिए, ठीक है ना, बिल्कुल। बात की जाए कि दूध जो है, बात की जाए दूध यानी मिल्क जो है, इसमें किसकी अधिकता होती है? तो दूध में प्यारे बच्चों कैल्शियम और फास्फोरस की अधिकता पाई जाती है, जबकि कमी किसकी होती है? जबकि कमी किसकी होती है? तो आयरन, आयरन और विटामिन सी की कमी पाई जाती है दूध में। तो इन प्रश्नों को आप अच्छे से याद करके चलना।
और जबकि दूध में क्या है, जो बकरी का दूध होता है, जो बकरी यानी बकरी का जो दूध होता है, इसमें लोहा की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। Which green fodder is suitable for getting more milk from the cow? गाय से अधिक दूध प्राप्त करने के लिए कौन सा हरा चारा खिलाना चाहिए? तो बरसीम will be right answer, option number C यहाँ पे राइट उत्तर है। मूव ऑन करेंगे प्रश्न नंबर दस की तरफ। Best method of milking is, milking यानी दुग्ध दोहन का बेस्ट मेथड कौन सा है? अंगूठा विधि, चुटकीय विधि, पूर्ण हस्त विधि, इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे बच्चों राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी पूर्ण हस्त विधि, जिसको अपन लोग फुल हैंड मेथड या फिर कभी-कभी परीक्षा में लिख के आ सकता फिस्टिंग मेथड, फिस्टिंग मेथड, ये बात भी लिख के आ सकती है, ठीक है ना, फिस्टिंग मेथड, तो ये भी बात बिल्कुल सही है। चलते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। Body temperature of buffalo is, जो भैंस है इसके शरीर का तापमान कितना रहता है? अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री सेंटीग्रेड, सौ डिग्री या फिर एक सौ एक पॉइंट चार या फिर एक सौ दो पॉइंट दो डिग्री फ़ारेनहाइट। तो प्यारे बच्चों देखो, जो गाय या भैंस होती हैं, जो गाय या भैंस होती है, इनका जो बॉडी टेम्परेचर होता है वो होता है एक सौ एक पॉइंट चार डिग्री फ़ारेनहाइट। जबकि भेड़ है, भेड़ का कितना होता है? भेड़ का होता है एक सौ दो पॉइंट दो डिग्री फ़ारेनहाइट, बकरी का होता है एक सौ तीन डिग्री फ़ारेनहाइट, और सबसे ज़्यादा तापमान पाया जाता है मुर्गी में। तो मुर्गी का कितना होता है भाई? मुर्गी बहुत ज़्यादा हीट यानी गर्मी वाली मुर्गी गर्म होती है, इसका तापमान एक सौ सात डिग्री फ़ारेनहाइट माना जाता है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर बारह की तरफ। अगर सभी को क्लास यार अच्छी लग रही है प्लीज़ यार फ्रेंड्स वीडियो कर दो लाइक, चैनल कर दो सब्सक्राइब, साथ ही साथ क्लास की लिंक को जितना हो सके उतना शेयर कर दो, उसी में आपकी भलाई है, उसी में हमारी भी भलाई है। Dual purpose breed of cow is, गाय की दुकाजी नस्ल है। प्यारे बच्चों अगर आपसे पूछ ले कि दुधारू, जो गाय, जो नस्लें गाय की होती तीन भाग में बटी होती हैं, दुधारू होती हैं, दुकाजी होती हैं और कुछ नस्लें होती हैं भारवाही नस्लें होती हैं, ठीक है ना। हाँ, दुधारू नस्लों को याद करने की जो अपनी ट्रिक है S S C, S S G D है, मतलब साहिवाल, सिंधी, गिर और देवनी। एस एस जी डी से हम याद कर लेंगे क्या, गाय की दुधारू नस्लों को याद कर लेंगे एस एस जी डी से, साहिवाल, सिंधी, गिर और देवनी। अच्छा, गाय की दुकाजी नस्लें बच्चों वो नस्लें होती हैं जो दुग्ध उत्पादन के साथ साथ मांस उत्पादन के लिए भी अच्छी मानी जाती हैं। माफ कीजिएगा, गाय की वह नस्लें जो दुग्ध उत्पादन के साथ साथ, गाय की वह नस्लें जो दुग्ध उत्पादन के साथ साथ जो भी इनके नर पशु होते हैं, नर पशु होते हैं वो कृषि कार्यों में अच्छे होते हैं, तो उसको अपन लोग दुकाजी नस्ल बोलते हैं। और भारवाही नस्लें वह होती हैं कि भाई क्या, भारवाही वह होती हैं जो खेती बाड़ी या कृषि कार्यों में यूज की जाती हैं और दूध की मात्रा बहुत कम देती हैं, तो वो उसको बोलते हैं भारवाही नस्लें। तो साहिवाल, सिंधी, गिर और देवनी दुधारू नस्लें होती हैं। दुकाजी में हरियाणा, थार पारकर, कांकरेज ये नस्लें आ जाती हैं। और भाई भारवाही में बहुत सारी हल्लीकर है, नागौरी, ये, ये छोटी मोटी नस्लें ये आती हैं, ठीक है ना। तो दुकाजी नस्लें यहाँ पे कौन हो सकती हैं, देखो देख लो आप, हरियाणा यहाँ पे दुकाजी नस्ल है, बाकी साहिवाल, सिंधी, गिर और देवनी ये कैसी नस्लें होती हैं, ये दुधारू नस्लें होती हैं। इसलिए ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर थर्टीन यानी तेरह की तरफ। The Haryana breed of cow found in, प्यारे बच्चों जो गाय की हरियाणा नस्ल है कैसी नस्ल है, यह दुकाजी नस्ल है बच्चों। कैसी नस्ल है, दुकाजी नस्ल होती है। और कहाँ कहाँ पे पाई जाती है, तो रोहतक, करनाल, हिसार एवं गुड़गांव के आसपास के एरिया में ये अच्छी खासी संख्या में पाई जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ। Fourteen, which of the following is not exotic breed of cow. प्यारे बच्चों गाय की विदेशी नस्ल नहीं है, कौन सी ऐसी एक नस्ल है जो विदेशी नहीं है? देखो जर्सी नस्ल विदेशी होती है, हाँ बिल्कुल सही है। ब्राउन स्विस ये भी विदेशी नस्ल है, सही बात है। रेड डेन भी विदेशी नस्ल है, सही बात है। लेकिन बच्चों हल्लीकर नहीं होती, इसलिए ऑप्शन सही हो जाएगा डी। राइट उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ में। क्या सही होगा? राइट उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी हल्लीकर। ये प्रजाति जो है, जो गाय की प्रजाति है, भारवाही नस्ल होती है, ठीक है। Question number next, the nature place of Sahiwal breed of cow is, जो साहिवाल गाय है इसके उत्पत्ति स्थान कहाँ पे माना जाता है बच्चों? देख लो एक बार आप। कराची की बात करेंगे तो रेड सिंधी जो होती है, लाल सिंधी होती है, रेड सिंधी ब्रीड इसका कहाँ पे? कराची में है। काठियावाड़ में गिर का ओरिजिन प्लेस माना जाता है, जो गिर गाय है, गिर गाय का उत्पत्ति स्थान कहाँ पे माना जाता है? काठियावाड़। और हरियाणा में तो हरियाणा गाय का माना जाता है। बच गया Montgomery district of Pakistan. Right उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी साहिवाल गाय को लोला मुल्तानी नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और मांटगोमरी पाकिस्तान यह इस गाय का ओरिजिन प्लेस माना जाता है। पढ़ते हैं प्रश्न नंबर सोलह की तरफ। प्रश्न है कि the native place of merino sheep is, भेड़, जो मेरिनो भेड़ है इसका उत्पत्ति स्थान कहाँ पे माना जाता है? प्यारे बच्चों बात की जाए मेरिनो भेड़ तो ये महीन ऊन के लिए फेमस ब्रीड है सीप की। महीन ऊन के लिए फेमस नस्ल है किसकी है? भेड़ की नस्ल। महीन ऊन इससे प्राप्त होती है, बहुत अच्छी क्वालिटी की ऊन प्राप्त होती है, काफ़ी अच्छी अच्छी कालीन वगैरह बनाने में इसका यूज किया जाता है। तो महीन ऊन के लिए फेमस कौन सी है? मेरिनो भेड़, ठीक है ना। और इसका उत्पत्ति स्थान बताया माना जाता है स्पेन। स्पेन इस प्रश्न का राइट उत्तर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ बढ़ेंगे। अगर यार आपको क्लास दिल से अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक कर दो भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ शेयर करना ना भूलें प्लीज। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि क्लास को जितना हो सके उतना शेयर कर दें।
Jamunapari breed of goat is found in, जो जमुनापारी बकरी की नस्ल है ये कहाँ पे फाउंड है, कहाँ पे पाई जाती है? तो प्यारे बच्चों चक्कर नगर इटावा में पाई जाती है। कहाँ पे पाई जाती है? चक्कर नगर इटावा के आसपास क्षेत्रों में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट है। ध्यान रहे जमुनापारी बकरी के कान बहुत लंबे होते हैं। साथ ही साथ जमुनापारी बकरी कैसी नस्ल है? दुकाजी नस्ल है। कैसी नस्ल है? दुकाजी नस्ल है बकरियों की। ठीक है, बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे हम लोग। Male sheep is known as, male sheep is known as buck, boar, ram. प्यारे बच्चों जो बकरी का बक, नर पशु होता है, जो बकरी का नर होता है उसको बोलते हैं बकरा। जो बकरी का नर पशु उसको बोलते हैं बकरा। बोर बोल देंगे। बोर किसको बोलते हैं भाई? बोर बोल देते हैं सुअर का जो नर पशु होता है उसको बोलते हैं बोर, और रैम बोल देंगे यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। जो बकरियों का नर पशु है, जो बकरी का नर मतलब है नर बकरा है, बक, बकरा उसको बक बोल देते हैं। सुअर जो नर है उसको बोलते हैं बोर, और जो भेड़ है भेड़ के नर को बोलते हैं ram. Option number C will be right है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस की तरफ। गाय की सबसे भारी एवं शक्तिशाली नस्ल कौन सी है? गाय की सबसे भारी एवं शक्तिशाली नस्ल साहिवाल, सिंधी, कांकरेज और हरियाणा। नाम से ही दिख रहा है कांकरेज, और कांकरेज की एक बहुत बड़ी विशेषता होती है सबाई चाल के लिए फेमस है। बात की जाए कि सबाई चाल के लिए कौन सी फेमस है, गाय की नस्ल वह कौन सी है जो सबाई चाल के लिए फेमस है, तो कांकरेज। और दुलकी चाल के लिए बात की जाए कि दुलकी चाल के चटक मटक के चलने वाली छोटी छोटी कदम रखती हैं, ये छोटे छोटे कदम रखती हैं, इसके लिए नागौरी जानी जाती है। तो ये प्रश्न आपके सामने है, इन प्रश्नों को अच्छे से याद कर लेना। अगर यार वीडियो अच्छी लग रही है भाई लाइक कर दो, चैनल कर लो सब्सक्राइब। ठीक है, question number twenty, male pig is known as, जो नर सुअर है उसको क्या बोलते हैं बताओ? पिगलेट, सो बोलेंगे या बोर बोलेंगे या फिर इनमें से कोई नहीं। जो सुअर है, जो सुअर के बच्चे जन्म लेते हैं, जो मादा सुअर बच्चे को जन्म देती है उसको तो बोलते हैं पिगलेट। क्या समझे? जो मादा सुअरी होती है, जो मादा सुअरी या फिर मादा पिग होती है, बच्चे को जन्म दे तो उसे बोलते हैं पिगलेट। जो बच्चा है उसको बोलेंगे पिगलेट। लेकिन नर सुअर को क्या बोलते हैं? यहाँ पे बोर हो जाएगा सही। ऑप्शन नंबर सी राइट है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर ट्वेंटी वन की तरफ। Gestation period of buffalo is, जो हमारी गाय है, उस जो हमारी भैंस है उसका गेस्टेशन पीरियड कितना होता है, मतलब गर्भावस्था कितने दिन की होती है? तो प्यारे बच्चों तीन सौ से तीन सौ दस दिन होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट है, जबकि दो सौ अस्सी दिन गाय की गर्भावस्था मानी जाती है। Question number twenty two, The meat of cow is called, जो गाय का मांस होता है उसको क्या बोलते हैं? बोफैन, चेवन, बीफ या फिर बील। एक बार अच्छे से देखो आप लोग, बात की जाए गाय के मांस की बात कर रहा क्वेश्चन यहाँ पे, तो गाय के मांस को बोलते हैं बीफ, जबकि जो हमारी भैंस है भैंस के मांस को बोलते हैं बोफेन, और जो बकरी है बकरी के मांस को बोलते हैं चेवान, और जो भेड़ है भेड़ के मांस को बोलते हैं गाइज मटन, और जो अपना मुर्गी है या मुर्गा है उसके मांस को बोलते हैं चिकन। तो इन प्रश्नों को आप एक बार अच्छे से याद कर लेना, हमेशा एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। Question number 23, Pashmina wool is obtained from sheep, rabbit, goat या फिर नॉन ऑफ these. तो प्यारे बच्चों जो पश्मीना ऊन है ये प्राप्त होती है बकरी से प्राप्त होती है, और बकरियों में भी एक नस्ल है बकरी की कश्मीरी नस्ल, उससे प्राप्त क्या होती है? पश्मीना ऊन प्राप्त होती है। ठीक है, question number 24, forest research institute is located in, जो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये कहाँ पर लोकेटेड है? मुंबई में है, देहरादून, कोलकाता या फिर लखनऊ में। प्यारे बच्चों राइट उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी देहरादून। ध्यान रहे फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा 2019 में रिपोर्ट जारी की गई है वनों के बारे में, और यह रिपोर्ट हर वर्ष, माफ कीजिएगा, जो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है प्रत्येक 2 वर्ष के अंतराल पर जो है वन सर्वेक्षण रिपोर्ट जो है वो जारी करता है। तो इस बार की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बात की जाए क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे ज़्यादा वन कहाँ पे है, तो एमपी में है। प्रतिशत के हिसाब से वन सबसे ज़्यादा कहाँ पे, तो मिजोरम में है। और अचानक वनों में वृद्धि कहाँ पे हुई, तो कर्नाटक में हुई। इन प्रश्नों का एक एक प्रश्न को अच्छे से याद कर लेंगे, उम्मीद नहीं बल्कि आशा है कि आपका पेपर जो होगा अच्छा ही होगा। Full form of Amul, Amul दूध पीता है इंडिया, बोले तो Anand milk union limited, Anand milk union limited, ये बिल्कुल सही बात है, Anand milk union limited B will be right answer है। ठीक है ना। चलो प्रश्न है कि NDRI is located at, जो एनडीआरआई है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर लोकेटेड है भाई, बताएंगे आप सभी लोग। प्यारे बच्चों करनाल हरियाणा में यह लोकेटेड है, करनाल हरियाणा में यह लोकेटेड है। हिसार में भैंस वाला संस्थान है, हिसार में कौन है, भैंस वाला है। और इज्जत नगर बरेली में प्यारे बच्चों क्या है, पशु चिकित्सा, मतलब IVRI Indian veterinary research institute की बात करेगा तो इज्जत नगर बरेली यहाँ पे राइट उत्तर होगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। बिल्कुल कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर न बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा।
बिल्कुल जुड़े हमारे साथ में और अपनी तैयारी को एक नई दिशा दें। केवल और केवल नई दिशा देने के लिए एक ही मात्र प्लेटफॉर्म आपके बीच में उपस्थित है, वो भी Disha Agriculture Academy. बिल्कुल प्यारे बच्चों, आप सभी की सेवा में सदैव तत्पर हैं, इसलिए आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट यही करूंगा कि जितने भी लोग वीडियो को वॉचिंग करें यार, प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक को श्वेत क्रांति का जनक बोलते हैं? प्यारे बच्चों, किस वैज्ञानिक को, which of the following scientist is the called of the father of white revolutions? तो प्यारे बच्चों, विश्व स्तर पर हरित क्रांति के पिता की बात की जाए, विश्व स्तर पर क्या है कि विश्व स्तर पर बात करें तो कौन है? नॉर्मन ई बोरलाग। और भारत में बात की जाए तो भारत में कौन है? एम एस स्वामीनाथन। तो भारत में एम एस स्वामीनाथन है और वैसे नॉर्मन ई बोरलाग। माफ कीजिएगा, माफ कीजिएगा, माफ कीजिए बच्चों, श्वेत क्रांति के जनक की बात की जाए डॉक्टर वर्गीज कुरियन। श्वेत क्रांति के जनक की बात की जाए डॉक्टर वर्गीज कुरियन, लेकिन हरित क्रांति के जनक की बात की जाए, हरित क्रांति के जनक की बात की जाए विश्व स्तर पर, तो विश्व स्तर पर हरित क्रांति के जनक की बात की जाए, विश्व लेवल पर अगर हरित क्रांति के जनक की बात की जाए तो हैं डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलाग। और 1970 में इनको शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी मिला था। 1970 में शांति के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। वहीं पर भारत में अगर हरित क्रांति की बात की जाए, वहीं पर अगर भारत में हरित क्रांति की बात की जाए तो एम एस स्वामीनाथन। लेकिन प्रश्न में हमसे पूछा श्वेत क्रांति का जनक किसको बोलते हैं, ये बोलते हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन को। छब्बीस नवंबर को, 26 नवंबर को संविधान दिवस भी मनाया जाता है और 26 नवंबर को डॉक्टर वर्गीज कुरियन जी का हैप्पी बर्थडे भी मनाया जाता है, ठीक है ना, बिल्कुल। तो इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती है। और श्वेत क्रांति का संबंध किससे? दुग्ध उत्पादन से। बच्चों किससे? दुग्ध उत्पादन से है, ठीक है ना। तो राइट उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर सी से है। सी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट और सटीक उत्तर है। बढ़ेंगे प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। क्वेश्चन नंबर 28 प्रश्न है कि white revolution is associated with, श्वेत क्रांति संबंधित है, किससे संबंधित है? दुग्ध उत्पादन से है संबंधित है यह क्रांति, दुग्ध उत्पादन से। जबकि फल फूल सब्जी संबंधित कौन सी क्रांति है? सुनहरी क्रांति, जिसको बोलते हैं गोल्डन रेवोल्यूशन। और गोल्डन रेवोल्यूशन के फादर कौन है? के एल चड्डा। अगला प्रश्न है 29, Gir is a breed of, Gir एक नस्ल है भाई, किसकी है? बकरी की है, भेड़ की है, गाय की या भैंस की है? प्यारे बच्चों, अभी मैंने कहा था गाय की दुधारू नस्लें कौन कौन सी हैं? एस एस जी डी, मतलब साहिवाल, सिंधी, गिर और देवनी। तो गाय की नस्लें दुधारू हैं, इसलिए राइट उत्तर हो जाएगा गाय की एक नस्ल होती है गिर। और गिर का ओरिजिन प्लेस कहाँ पे माना जाता है? तो काठियावाड़ गुजरात। जो गिर गाय है इसका प्यारे बच्चों ओरिजिन प्लेस कहाँ पे माना जाता है? तो काठियावाड़ गुजरात में माना जाता है। तो गिर गाय का जो उत्पत्ति स्थान है काठियावाड़ गुजरात। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 30 की तरफ।
देसी गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। The scientific name of desi cow is Bos indicus. प्यारे बच्चों, बॉस इंडिकस जो है देसी गाय का वैज्ञानिक नाम होता है। और बकरी का वैज्ञानिक नाम की बात की जाए तो केपरा हिरकस। क्या होता है बकरी का वैज्ञानिक नाम? केपरा हिरकस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, उससे पहले जान जाओ, अगर विदेशी गाय का वैज्ञानिक नाम पूछे तो बॉस टायरस। बच्चों अगर विदेशी गाय का वैज्ञानिक नाम पूछे तो बॉस टायरस, ठीक है ना। और गाय में गुणसूत्र संख्या की बात करें तो साठ होती है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। गरीबों की कामधेनु भी किसको कहते हैं? बकरी को बोलते हैं, गरीबों की कामधेनु या गरीबों की गाय। The native place of Barbari breed of goat is, जो बर्बरी बक, नस्ल की बकरी है इसका उत्पत्ति स्थान कहाँ पे माना जाता है बच्चों? तो पूर्वी अफ्रीका का बर्बरा शहर है, वहां पे इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है। तो पूर्वी अफ्रीका का बर्बरा शहर will be right answer option number C. बढ़ते हैं प्रश्न नंबर थर्टी टू की तरफ। ठीक है, Saanen is a breed of, प्यारे बच्चों सानेन एक नस्ल है जो कि किसकी है? भेड़ की है, गाय की है, भैंस की है, बकरी की है। तो देखो विश्व में सबसे ज्यादा दूध कौन सी बकरी देती है? सानेन देती है। तो विश्व में इसको दूध की रानी के नाम से भी जानते हैं। विश्व में दूध की रानी के नाम से किसको जानते हैं? दूध की रानी के नाम से किसको जानते हैं? ये जानते हैं सानेन को। और सानेन एक किसकी नस्ल है प्यारे बच्चों? तो बकरी की एक नस्ल होती है, इसलिए राइट उत्तर हो जाएगा option number D. D will be right answer है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Question number next, CARI is located at, बोले तो सी ए आर आई मतलब central A for avian research institute. प्यारे बच्चों जो यहाँ पे लिखा है CARI, dear student CARI central A for avian research institute, तो ए, ए मीन्स होता है एवियन, ए मीन्स होता है एवियन, एवियन मीन्स पक्षी। और पक्षी अनुसंधान की बात करें तो ये कहाँ पे? इज्जत नगर बरेली में, तो इसलिए सी ऑप्शन राइट है यहाँ पे। Question number thirty four, Parturition in ewe is known as, मादा भेड़ के बच्चा देने को क्या कहते हैं? जो मादा भेड़ है इसके बच्चा देने को क्या बोलते हैं? देखो गाय और जो भैंस हैं, ध्यान रहे, जो गाय यानी काऊ और जो बफेलो हैं, अगर ये बच्चे को जन्म देती हैं तो इस क्रिया को बोलते हैं काबिंग। ठीक है, और हम यह भी जानते हैं जो बकरी का बच्चा होता है, जो बकरी का बच्चा होता है उसको बोलते हैं किड। और जब बकरी ब्याती है तो जो बच्चा देती है, देने की क्रिया जो है, क्रिया कहलाती है किडिंग। अच्छा ठीक है, अब जो मादा भेड़ है इसका बच्चे को क्या बोलते हैं? जो मादा भेड़ है इसके बच्चे को बोलते हैं लैम्ब। अब जब मादा भेड़ अपने बच्चे को जन्म देती उस क्रिया को बोलते हैं लैम्बिंग। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे मादा भेड़ के बच्चा देने को क्या कहते हैं? लैम्बिंग कहते हैं प्यारे बच्चों। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी राइट है, बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही और शानदार उत्तर माना जा रहा है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ।
अमृत महल नस्ल है किसकी एक नस्ल है ये? Amrit Mahal is a breed of goat, sheep, cow या फिर बफेलो की। प्यारे बच्चों किसकी यह नस्ल है? आप सभी लोग भी अपने उत्तर कमेंट सेक्शन में करिए। आप सभी का स्वागत है जो भी लेट से जुड़े हैं सभी यार वीडियो कर दो लाइक, जिसने सेशन को शेयर ना किया तो सेशन को कर दो शेयर। नए फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पर एग्रीकल्चर संबंधित जानकारी मिलती रहती है। तो अमृत महल एक गाय की नस्ल होती है बच्चों, किसकी है? गाय की, ठीक है ना, बिल्कुल। चलते हैं प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। सी एस डब्ल्यू आर आई बोल, बोले तो central sheep and wool research institute. कुल मिला के भेड़ और उससे भेड़ और भेड़ का जो बाई प्रोडक्ट है ऊन, भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है अंबिकानगर, जो कि राजस्थान में पड़ता है। तो राजस्थान अंबिकानगर, यहाँ पे ये उत्तर सही है। और वाराणसी में जो सब्जी अनुसंधान है मतलब I I V R, Indian Institute of Vegetable Research, ये है वाराणसी में, ठीक है ना। I C R, I R I, N B P G R और एन एस सी ये सबके सब नई दिल्ली में स्थित है। जबकि जयपुर में क्या है? एन आई ए एम मतलब national institute for agriculture marketing, ये स्थित है जयपुर में। Next, mating of animals of different breed is known as, विभिन्न जातियों के पशुओं के समागम को क्या बोलते हैं? Line breeding, cross breeding, out crossing, in breeding. प्यारे बच्चों सीधा प्रश्न आपने पूछा कि यहाँ पे mating of animals, mating of animals of different breeds, इसको क्या बोलते हैं? इस टर्म को क्या बोलते हैं? सभी लोग उत्तर करें। थर्टी सेवन नंबर यहाँ पे है, क्या बोलेंगे इस टर्म को? प्यारे बच्चों इसको बोलते हैं क्रॉस ब्रीडिंग, क्योंकि ये विभिन्न जातियों के बीच में मैटिंग हो रही है, इसको बोलते हैं क्रॉस ब्रीडिंग। और mating of related male and female animals is known as line breeding, close breeding, in breeding या फिर आउट ब्रीडिंग। प्यारे बच्चों इन ब्रीडिंग यहाँ पे उत्तर सही हो जाता है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर थर्टी नाइन की तरफ। जो हिन्नी है, hinny is an examples of grading up, cross breeding, out crossing, hybridization. मैं पहले ही बता दे रहा हूँ थर्टी नाइन क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा डाउट है। बाय the way अगर हमारा आंसर गलत होता है तो प्लीज जिसको भी आंसर इसका सही आता है बच्चों कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर देना यार, ठीक है ना। नहीं आप इशू बना के बैठ जाओ कि हम मैंने बताया था और परीक्षा में आया तो आप गलत कर बैठे। तो इस प्रश्न में मुझे डाउट है, मैं श्योरिटी के साथ कह रहा हूँ आपसे, अगर आपको इसका आंसर आता तो आप बता देना, ठीक है ना। Grading up, cross breeding, out crossing, hybridization. Cross breeding बोलते हैं बच्चों, तो संकरण बोलते हैं, ठीक है ना। आपको ये भी लग सकता है, तो आप जो भी अच्छा लगे आंसर बताना, जो भी सही हो, ठीक है ना। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ। म्यूल इज डेवलप्ड बाय, जो खच्चर है ये किसके क्रॉस से बना है? मादा गधा इंटू नर घोड़ा, मादा घोड़ा इंटू नर गधा, मादा याक या फिर नर घोड़ा, इनमें से कोई नहीं। तो प्यारे बच्चों जो म्यूल है, म्यूल जो बना है इस क्रिया को बोलते हैं हाइब्रिडाइजेशन। और किसका क्रॉस से बनाया गया? तो मादा गधा होगा, मतलब गधी और नर घोड़ा के क्रॉस से बना है खच्चर यानी mule.
Thirty one, mastitis is cause due to, एक बीमारी है थनैला रोग। प्यारे बच्चों क्या बीमारी है? थनैला रोग। और थनैला रोग जो है गलत तरीके से अगर कोई भी ग्वाला दूध की दुहाई करता है तो भी थनैला रोग के होने के चांस बढ़ जाते हैं। और यह एक बैक्टीरिया के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? बैक्टीरिया के द्वारा होता है। थनैला रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो एन वाला भाग जो होता है, अडर जिसको बोलते हैं, एन वाला पार्ट है, ये थनैला बीमारी से ग्रसित होता है। और किसी गाय के सामान्य स्वरूप के लिए जो अंक निर्धारित किए गए हैं तो एन की बनावट पर 35 नंबर आंके जाते हैं। तो बैक्टीरिया यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। कुछ एक्स्ट्रा जानकारी थी वो भी हमने इस वीडियो में बताने का प्रयास किया, तो आप लोग उस वीडियो को अच्छे से देखें, शुरू से लेकर अंत तक, एक बार नहीं दो बार वीडियो देखें। मैं वादा करता हूँ यहाँ से आपकी परीक्षा में प्रश्न बहुत सारे मिलने वाले हैं। Brucella abortus is a causative agent of, Brucella abortus एक कारक एजेंट है एंथ्रेक्स बीमारी का है या बीक्यू का है, मैस्टाइटिस या ब्रुसेलोसिस का। पहला बच्चों ब्रुसेलोसिस, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 43 की तरफ। IGFRI is located at, भैंस के अनुसंधान संस्थान की बात की जाए तो हिसार हरियाणा में है। एनडीआरआई की बात की जाए तो national dairy research institute Karnal Haryana में है। और आईजीएफआरआई मतलब भारतीय चारा एवं चारा अनुसंधान संस्थान की बात की झांसी में है। लेकिन हमसे पूछा क्या, यही तो पूछा है, इसलिए डी ऑप्शन राइट है। राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 44 की तरफ। H S disease is cause due to, H S एक बीमारी है जो कि किसके कारण होती है? वायरस के द्वारा, प्रोटोजोआ के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा या फिर निमेटोड्स के द्वारा। प्यारे बच्चों यह बीमारी होती है बैक्टीरिया के द्वारा। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। South Down is a breed of, South Down एक ब्रीड यानी एक नस्ल है, किसकी है? गाय की है, भैंस की है, बकरी है या भेड़ की है। प्यारे बच्चों इस प्रश्न का सटीक और शानदार उत्तर होगा भेड़, क्योंकि साउथ डाउन एक भेड़ की नस्ल होती है। ठीक है, प्रश्न नंबर 46 की तरफ बढ़ेंगे हम लोग। 46, which state having maximum population of buffalo is, किस राज्य में सबसे अधिक भैंस की जनसंख्या होती है? बताएं आप लोग। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार व महाराष्ट्र। बताइएगा किस किस राज्य में भैंसों की संख्या ज़्यादा पाई जाती है। तो प्यारे बच्चों उत्तर प्रदेश में भैंसों की संख्या ज़्यादा पाई जाती है, यही इस प्रश्न का राइट उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं क्या है। एंटेरोटॉक्सिमिया इज ए डिजीज है, एक प्रकार का, कैसे किस प्रकार का डिजीज है ये? विषाणु के द्वारा है, बैक्टीरिया के द्वारा है, फंगल यानी कवक जनित है या फिर इनमें से कोई नहीं। एंटेरोटॉक्सिमिया जो डिजीज है कैसा है? बैक्टीरियल डिजीज होता है बच्चों, कैसा है? बैक्टीरियल डिजीज है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और आई होप आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। अगर पूछा जाता है, पूछा जाएगा तो आपका यहाँ पे नंबर हो जाएगा, बढ़ जाएंगे नंबर आपके, तो अच्छे से याद कर लेना, ठीक है। चलो The gestation period of cow is, जो गाय है, जो हमारी काऊ है, इसकी गर्भावधि कितनी होती है? तो 280 दिन की मानी जाती है, जबकि 300 से 310 दिन किसकी है? भैंस की है। ठीक बात। Question number 49, large white Yorkshire is breed of, large white Yorkshire is breed of गाय, भेड़, बकरी या फिर सुअर की? बताओ बच्चों। डियर स्टूडेंट, जो लार्ज व्हाइट यॉर्कशायर एक ब्रीड है, ये होती है पिग यानी सुअर की। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 50 की तरफ। Karan Swiss breed of cow is developed by, जो गाय की करन स्विस एक नस्ल है जो विकसित की गई है, किसकी क्रॉस से बनाई गई है? अच्छा, तो साहीवाल मादा इंटू ब्राउन स्विस सांड। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी राइट है बच्चों, साहीवाल इंटू ब्राउन स्विस। क्या है कि करन स्विस जो नस्ल है ये साहीवाल इंटू ब्राउन स्विस के क्रॉस से बनाई गई है। ठीक है, बिल्कुल। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। सभी लोग यार वीडियो को लाइक कर दो और नए फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लें। अब इसके बाद भी डेयरी की अभी दो क्लासेस आपको मिलेंगी जब तक आपका एग्जाम होगा, तो आप सभी लोग इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जरूर जुड़ जाएं। The best milk breed of buffalo is, भैंस की सबसे अच्छी दुधारू नस्ल कौन सी है? भैंस की सबसे अच्छी दुधारू नस्ल कौन सी है बताएं आप सभी लोग। रावी, भदावरी, जाफराबादी या फिर Murrah. The best milk breed of buffalo is, right उत्तर हो जाएगा मुर्रा। और मुर्रा जो भैंस है इसकी बॉडी का रंग काला होता है, बहुत ज़्यादा काला होता है, इसलिए इसको जेट ब्लैक कलर के नाम से भी जानते हैं। मुर्रा भैंस के सींग घुमावदार होते हैं, इसलिए इसके सींग जलेबी के आकार के भी माने जाते हैं, इसलिए राइट उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर मुर्रा, यानी डी ऑप्शन राइट है। क्वेश्चन नंबर बावन, the native place of Bhadawari breed of buffalo is, जो भदावरी भैंस है इसका रंग कैसा होता है भाई? तांबे जैसा इसका रंग होता है। सबसे ज़्यादा बसा पाई जाती है, 8 से 13% पाई जाती है बसा इसमें, और आगरा एवं मथुरा की आसपास यह भैंस उत्पत्ति स्थान इसका माना जाता है। पढ़ते हैं प्रश्न नंबर तिरपन की तरफ। Age of castration of calf is, जो बछड़ा है इसके बधियाकरण की उम्र क्या है? हमारे हिसाब से यहाँ पे उत्तर इसका डाउट में है। अगर आपको कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आ रहा बच्चों तो आप लोग बता सकते हैं, आप लोग बता सकते हैं। हमारे हिसाब से एक वर्ष आंसर यहाँ इसका रहना चाहिए, लेकिन मैं इस क्वेश्चन में श्योर नहीं हूँ कि यही आंसर होगा। अगर आपको भी सही आंसर आता तो कमेंट सेक्शन में यार इसका आंसर जरूर बताना। क्वेश्चन नंबर चौवन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Buck is the term used for female goat, नर बकरा, मादा भेड़ या फिर इनमें से कोई नहीं। जो नर बकरा होता है मेल गोट, मेल गोट होता है उसको अपन लोग बक के नाम से जानते हैं। क्या जानते हैं? जो मेल गोट है उसको बक बोलते हैं। ठीक है, चलो सुअर के मांस को तो बोलते हैं पोर्क। सुअर के मांस को क्या बोलते हैं? The meat of pig, the meat of pig is called pork. सुअर के मांस को बोलते हैं पोर्क। बकरी के मांस को बोलते हैं चेबन, और भेड़ के मांस को बोलते हैं मटन, और बीफ बोलते हैं किसके मांस को? तो गाय के मांस को गाइस बीफ बोला जाता है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 56 की तरफ, यानी छप्पन नंबर क्वेश्चन पढ़ेंगे हम लोग। First compartment of ruminant stomach is known as, जो रोमंती पशु है कि आमाशय होते हैं, जो रोमंती पशु का आमाशय है उसके चार भाग होते हैं, रोमेन, रेटिकुलम, ओमेजम और एबोमेजम। प्यारे बच्चों, एबोमेजम को पशु का सत्यपेट भी बोलते हैं। पशु का सत्यपेट किसे बोलते हैं? पशु का सत्यपेट बोलते हैं एबोमेजम में, ठीक है ना, बिल्कुल। तो जो पहला भाग होता है उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? रोमेन। रोमेन सबसे बड़ा भाग भी माना जाता है, तो रोमेन यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Ideal stage for insemination in cattle is, गायों में कृत्रिम गर्भाधान अगर किया जाता है, गायों में गर्भाधान की उत्तम अवस्था कौन सी है? कृत्रिम गर्भाधान हो या नेचुरल ब्रीडिंग हो, उसकी उत्तम अवस्था कौन सी होती है? जब गाय अर्ली हीट में आए, मतलब शुरुआत हीटिंग स्टार्ट हुई है तब, या लेट या बाद वाली हीट में, या मिड हीट में। तो प्यारे बच्चों, हीटिंग पीरियड कितना होता है? चौबीस से छत्तीस घंटे होता है, और जब टाइम तीस घंटे हो जाए, तीस घंटे ओवर, तीस ओवर का टाइम हो जाए, उस समय हमें करा लेना चाहिए। कहने का मतलब हीट समाप्त होने के छः घंटे पहले हमको जो है गाय को गर्भित करवा लेना चाहिए। तो यहाँ पे राइट उत्तर हो जाएगा लेट हीट। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर अट्ठावन की तरफ। The best method of age determination in buffalo, जो हमारी भैंस है इसके आयु की निर्धारण की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? तो प्यारे बच्चों, दांत के हिसाब के द्वारा यह विधि काफ़ी अच्छी मानी जाती है, क्योंकि सबसे अच्छी की बात कर रहा है इसलिए यह विधि सही हो जाती है। अगर पूछता कि भैंस के आयु निर्धारण की विधि है तो उपरोक्त सभी उत्तर भी सही मान लेते हैं यहाँ पे, तो उत्तर सही हो जाएगा ए। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 59 की तरफ। Tallest breed of sheep in India is, भेड़ की सबसे लंबी है भारतीय नस्ल कौन सी है? नेल्लोर है, जो कि पहाड़ों पर बोझा ढोने के लिए काम में लाई जाती है और आंध्र प्रदेश के आसपास के एरिया में काफ़ी संख्या में पाई जाती है। भेड़ की संकर नस्ल की बात करें, भेड़ की संकर नस्ल की बात करें, भेड़ के संकर नस्ल की बात करें तो मेरिनो मेंढा, मेरिनो मेंढा होगा, मेरिनो मेंढा होगा इंटू बीकानेरी भेड़ होगी, मेरिनो मेंढा होगा इंटू बीकानेरी भेड़ होगी। इसके क्रॉस से बनी है हिसारडेल, और हिसारडेल भेड़ का ओरिजिन प्लेस कहाँ पे माना जाता है? तो स्विट्जरलैंड। हिसारडेल जो भेड़ है इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है स्विट्जरलैंड में माना जाता है, ठीक है। चलो भाई, आज की क्लास का लास्ट और अंतिम प्रश्न आपके मोबाइल की स्क्रीन पर है। I hope आपको क्लास बहुत अच्छी लगी होगी, तो प्लीज सो गाइस क्लास को कर देना शेयर, वीडियो कर देना यार लाइक, और नए फ्रेंड जितने भी हो यार इग्नोर मत करना, चैनल कर लेना सब्सक्राइब प्लीज। आपके सब्सक्राइब से हमें हेल्प मिलेगा तो हम आपके लिए बेटर कंटेंट और बेटर क्वालिटी एजुकेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर प्रोवाइड करा पाएंगे। तो भेड़ के मांस को क्या बोलते हैं? मटन बोलते हैं। गाय के मांस को क्या बोलते हैं भाई? बीफ बोलते हैं। बोफाइन किसको बोलते हैं? अच्छा, भैंस का मांस है इसको बोलते हैं वोफैन, और पोर्क बोलते हैं सुअर के मांस को। सुअर के मांस को क्या बोलते हैं? पोर्क। तो ये टॉप साठ क्वेश्चंस थे। आई होप आपको क्वेश्चंस बहुत अच्छे लगे होंगे। एक एक क्वेश्चन की जानकारी हमने आपको दी, बेसिक जानकारी दी, उनसे संभावित जो भी प्रश्न बन सकते थे उसकी भी हमने जानकारी दी। आशा नहीं, पूरा विश्वास है वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है आपके एग्जाम के लिए। सो गाइज, जब बस वही अगेन आपसे रिक्वेस्ट बार बार नहीं करूंगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आंसर नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे यार, ठीक है ना। अभी पशुपालन के हम दो से तीन वीडियो आपको और प्रोवाइड कराएंगे। तो मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और ध्यान रहे, और ध्यान रहे, टेलीग्राम चैनल का लिंक हम पेस्ट कर देंगे, तो आप लोग हमसे जुड़ जाना। चलो भाई ठीक है, थैंक यू।